आप सभी लोगों का स्वागत है SUBLIME CLASSES में। और आज हम थार्नडाइक के सीखने का सिद्धांत पढ़ेंगे। इसे प्रयत्न तथा भूल का सिद्धांत भी कहते हैं। इंग्लिश में इसे ट्रायल एंड एरर थ्योरी कहा गया। जो थार्नडाइक के सीखने का सिद्धांत है ये परीक्षा की दृष्टि से बेहद महत्वपूर्ण है और इसमें कई प्रकार के नियमों का प्रतिपादन किया था थार्नडाइक ने, इसलिए बिल्कुल इसको हल्के में मत लीजिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो आइए इसको शुरुआत करते हैं। थार्नडाइक के सीखने के सिद्धांत के बारे में क्या कहा, तो जो पहला पॉइंट है, ई.एल थार्नडाइक ने प्रयत्न व भूल के इस सिद्धांत के बारे में बताते हुए कहा कि जब कोई कार्य सीखता है, जब कोई व्यक्ति कोई कार्य सीखता है, तब उसके सामने एक विशेष स्थिति आ जाती है। उस विशेष स्थिति को ही उद्दीपक कहते हैं। ठीक है, इंग्लिश में इसको स्टिमुलस कहते हैं, जो उसे विशेष प्रकार की प्रतिक्रिया करने के लिए प्रेरित करता है। मतलब उद्दीपक का कार्य क्या है? किसी भी कार्य को करने में एक विशेष जो अनुक्रिया होने लगती है, कोई व्यक्ति कुछ स्पेशल काम करने लगता है, एक प्रेरणा समझ लीजिए छोटी मोटी, या उत्तेजना समझ लीजिए कि मन में कुछ करने की इच्छा जागृत होने लगना, वो उद्दीपक करवाता है और जो अनुक्रिया है वो करती है। दूसरा पॉइंट क्या है कि इस प्रकार एक विशिष्ट उद्दीपक का एक विशिष्ट अनुक्रिया से संबंध स्थापित हो जाता है और उसे ही उद्दीपक अनुक्रिया संबंध कहते हैं। ठीक, तो आपसे अगर प्रश्न में आता है कि उद्दीपक अनुक्रिया संबंध किसका है, तो ये थार्नडाइक का है। आपको आपके जो कुछ नाम है इसके कभी कभी पूछने लगता है कि इसके अन्य नाम क्या है, या इस तरीके से आ जाता है कि दूसरा नाम ही लिखा होगा और आपको भ्रमित होना पड़ जाएगा कि अरे ये नाम तो मैंने कभी पढ़ा नहीं। तो इसके जितने नाम हैं ये हमने यहाँ पे आज इकट्ठा किए हैं। आइए देखते हैं कौन कौन से नाम हैं। उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत, जो मैंने अभी आपको बताया था, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत। दूसरा है प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, यानी कि ट्रायल एंड एरर थ्योरी। तीसरा है संयोजनवाद का सिद्धांत। चौथा है अधिगम का बंध सिद्धांत। पांचवा है प्रयत्न तथा भूल का सिद्धांत। प्रयत्न और भूल प्रयास एवं त्रुटि से मिलता जुलता है, इसलिए आपको याद करने में आसानी रहेगी।
और SR theory यानी कि स्टिमुलस रेस्पॉन्स थ्योरी, इसको उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत भी कहते हैं। तो पहला और ये जो है ये लगभग सेम चीज़ है, SR theory और स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी, उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये सारे नाम थार्नडाइक से संबंधित करके याद रखने हैं, भूलने नहीं हैं। चलिए आगे चलते हैं। थार्नडाइक का प्रयोग, अब प्रयोग की बात करेंगे तो थार्नडाइक ने अपना प्रयोग भूखी बिल्ली पर किया था। भूखी बिल्ली के साथ क्या किया इन्होंने, किस तरीके से किया, आइए समझते हैं इसको। थार्नडाइक ने अपना प्रयोग एक भूखी बिल्ली पर किया। बिल्ली को कुछ समय तक भूखा रखने के बाद एक पिंजरे में बंद कर दिया और जो पिंजरा था उसे पजल बॉक्स कहते हैं। जो पजल बॉक्स है इसमें ही बंद कर दिया। पिंजरे के बाहर भोजन के रूप में थार्नडाइक ने मछली का एक टुकड़ा रख दिया और पिंजरे के अंदर एक लीवर का बटन लगा हुआ था जिसे दबाने से पिंजरे का दरवाजा खुल जाता था। भूखी बिल्ली ने भोजन मछली के टुकड़े को प्राप्त करने के लिए पिंजरे से बाहर निकलने के लिए अनेक त्रुटिपूर्ण प्रयास किए। त्रुटिपूर्ण का मतलब कई प्रयास ऐसे किए जिसमें वो सफल नहीं हो पाई, तो वो त्रुटिपूर्ण प्रयास हो जाएगा। बिल्ली के लिए भोजन एक उद्दीपक था। उद्दीपक क्या था यहाँ पे? बिल्ली का भोजन, जिसको देख के वो बार बार अपने जो त्रुटिपूर्ण प्रयास थे यानी कि अनुक्रिया कर रही थी। तो भोजन उद्दीपक का काम कर रहा था, भोजन उद्दीपक का काम कर रहा था और उद्दीपक के कारण बिल्ली प्रतिक्रिया कर रही थी। बिल्ली ने अनेक प्रकार से बाहर निकलने का प्रयत्न किया। एक बार संयोग से उसके पंजे से लीवर दब गया और लीवर दबने से ही पिंजरे का दरवाजा खुल गया। भूखी बिल्ली ने पिंजरे से बाहर निकल के अपने भोजन को खाकर अपनी भूख शांत की। ठीक है, तो ये था प्रयोग थार्नडाइक का। अब थार्नडाइक ने इस प्रयोग को बार बार दोहराया, कई बार इस प्रक्रिया को दोहराया तथा देखा कि प्रत्येक बार बिल्ली को बाहर निकलने में पिछली बार से कम समय लग रहा है और कुछ समय बाद बिल्ली बिना किसी प्रकार की भूल किए एक ही प्रयास में पिंजरे का दरवाजा खोलना सीख गई और इस प्रकार उद्दीपक और अनुक्रिया में संबंध स्थापित हो गया। आप चित्र में देख सकते हैं कि बिल्ली लीवर को पहचान चुकी है और जब उसको बंद किया जाता है तो वो उसी लीवर पर पैर रखना सीख गई है कि वो जानती है अब उसे बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, कुछ नहीं है, उसे सिर्फ लीवर दबाना है और उसको उसका खाना मिल जाएगा।
आइए बात करते हैं उपयुक्त प्रयोग में जो बिल्ली ने चरण अपनाए। कभी कभी चरणों की बात होती है तो कौन कौन से चरण थे। पहला था चालक, जो कि उसकी भूख थी। दूसरा था लक्ष्य, जो कि मछली थी। लक्ष्य प्राप्ति में बाधा क्या था? पिंजरे का बंद दरवाजा। उल्टे सीधे प्रयत्न यानी कि पिंजरे को काटना इत्यादि। संयोग व सफलता, लीवर का दबना या दरवाजे का खुलना। सही प्रयत्न का चुनाव, दरवाजा खोलने का तरीका, और स्थिरता जो है वो है दरवाजा खोलना। ये सारे चरण थार्नडाइक ने बताए थे अपने सिद्धांत में। अब थार्नडाइक ने जो ये प्रयोग किया उसके आधार पे दो भागों में अपने नियम बताए, मुख्य नियम बताए और कुछ गौण नियम बताए। तो मुख्य नियम कम है संख्या में और गौण नियम ज़्यादा है। तो बात करते हैं पहले मुख्य नियम की। कौन कौन से नियम बताए इसमें? पहला तत्परता का नियम, दूसरा अभ्यास का नियम और तीसरा है प्रभाव का नियम। तत्परता का नियम क्या कहलाता है? यह नियम कार्य करने से पूर्व तत्पर या तैयार किए जाने वाले पर बल दिया जाता है, है ना। तत्पर नाम से ही लग रहा है कि कुछ तैयार होना है। यदि हम किसी कार्य को सीखने के लिए तत्पर या तैयार होते हैं तो उसे शीघ्र ही सीख लेते हैं। तत्पर में कार्य करने की इच्छा निहित होती है और ध्यान केंद्रित में भी तत्परता सहायता करती है। ठीक है, तत्परता आपको मैं अगर एक लाइन में बताऊं तो आपको जो पढ़ाई में आपकी इच्छा है, अगर आप उस स्पेशल चीज़ को पढ़ना चाहते हैं, मान लीजिए आप मैथ पढ़ना चाहते हैं, आपका मन है कि मैथ में लगाना सीख जाऊं, तो आप कहीं ना कहीं उसको बहुत अच्छे से सीखेंगे, तत्पर रहेंगे उस कार्य के लिए। चलिए एक उदाहरण भी है यहाँ पे। एक घोड़े को तालाब तक ले तो जाया जा सकता है, लेकिन उसे पानी पीने के लिए बाध्य नहीं कर सकते। आप अगर इसी लाइन को बच्चे से संबंधित करेंगे तो किसी बच्चे को स्कूल तो ले जा सकते हैं, लेकिन आप अगर वो तत्पर नहीं है तो ज़रूरी नहीं है कि वो पढ़े। तो वही बात है कि घोड़े को तालाब तक ले जाया जा सकता है, लेकिन उसे पानी पिलाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। अभ्यास का नियम, जो दूसरा नियम है वो है अभ्यास का नियम। यह नियम किसी कार्य या सीखी गई विषय वस्तु के बार बार अभ्यास करने पर बल देता है। जब अभ्यास का नियम है तो बल काहे पे देगा? अभ्यास पर ही देगा, है ना। यदि हम किसी कार्य का अभ्यास करते रहें उसे सरलतापूर्वक करना सीख जाते हैं। यदि हम सीखे हुए कार्य का अभ्यास नहीं करते तो उसको भूल भी जाते हैं। ठीक है, मतलब अगर हम अभ्यास करना किसी, अब यहाँ पे फिर से एक मैथ का सवाल अगर ले लें तो अगर हम मैथ बार बार नहीं लगाएंगे तो कहीं ना कहीं मैथ हमारे दिमाग से जरूर निकल जाती है।
इस नियम के दो उपनियम हैं, उपयोग का नियम और अनुपयोग का नियम। उपयोग का नियम क्या कहलाता है कि यह नियम पुनरावृत्ति पर आधारित है, मतलब अगर आप पुनरावृत्ति करेंगे तो उसका उपयोग होता रहेगा। अनुपयोग का नियम, यह नियम विस्मृति पर आधारित है, मतलब अगर आप उपयोग नहीं करेंगे तो आप भूल जाएंगे। विस्मृति माने क्या होता है? भूल जाना। जैसे करत करत अभ्यास से जड़मत होत सुजान, रसरी आवत जातते सिल पर पड़त निशान। ये एक दोहा है जिसमें करत करत अभ्यास से जड़मत होत सुजान, इसका अगर मैं अर्थ बताऊं आपको तो अभ्यास करने से ही जो बुद्धि होती है इसमें ज्ञान का जो भंडार है बना रहता है। और रसरी आवत जाते मतलब रस्सी जो है उसके अप डाउन, जो कुएं में जब हम पानी भरते हैं तो जब रस्सी को खींचते हैं तो बार बार अगर उस रस्सी को खींचा जाता है पानी भरने के लिए तो कुएं में भी रस्सी के निशान पड़ जाते हैं। ऐसे ही बार बार अभ्यास करने से आपके दिमाग में भी पढ़ाई वाले निशान बन जाएंगे। चिंता मत करिए, ये निशान आपको बाहर से नहीं दिखाई देंगे, ये अंदर ही अंदर पड़ेंगे, तो कोई नुकसानदेह चीज़ नहीं है। आप प्रयास करते रहिए, अच्छी चीज़ है। प्रभाव का नियम, इस नियम को संतोष तथा असंतोष का नियम भी कहते हैं। Important, it's very important. इस नियम को संतोष तथा असंतोष का नियम भी कहते हैं। इस नियम के अनुसार जिस कार्य को करने से प्राणी को सुख व संतोष मिलता है उस कार्य को बार बार करना चाहता है, और इसके विपरीत जब कार्य करने से दुख या असंतोष मिलता है तो उस कार्य को दोबारा नहीं करना चाहता। यह कहलाता है प्रभाव का नियम। ये है गौण नियम। ये प्रमुख नियमों से मिलते जुलते ही हैं, लेकिन 5 अलग से बनाए गए हैं। इनको आपको याद करना बहुत जरूरी है। ये 5 हैं: बहुप्रतिक्रिया नियम, मनोवृत्ति का नियम, आंशिक क्रिया का नियम, सादृश्यता का नियम और साहचर्य परिवर्तन का नियम। तो आइए इनकी चर्चा करते हैं। सबसे पहले आता है बहुप्रतिक्रिया का नियम। इस नियम के अनुसार जब प्राणी के सामने कोई परिस्थिति या समस्या उत्पन्न हो जाती है तो उसका समाधान करने के लिए वो अनेक प्रकार की प्रतिक्रियाएं करता है। ठीक है, अनेक प्रकार की प्रतिक्रियाएं। और यहाँ पे नाम क्या है? बहुप्रतिक्रिया। तो बहुप्रतिक्रिया का मतलब क्या हो गया? अनेक प्रकार की प्रतिक्रियाएं करता है। और इन्हीं प्रतिक्रियाओं को करने का क्रम जब तब तक जारी रहता है जब तक सही प्रतिक्रिया द्वारा, जब तक सही प्रतिक्रिया द्वारा समस्या का समाधान नहीं हो जाता, हल नहीं प्राप्त हो जाता, तब तक वो लगा रहता है। तो प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत इसी नियम पर आधारित है, है ना। बहुत सारी प्रतिक्रिया होंगी तभी तो प्रयास करा जा रहा है, और त्रुटि मतलब त्रुटि तो होंगी ही होंगी जब प्रयास कर रहे हैं, नए नए अभिव्यक्ति हैं, अभी कुछ जानते नहीं है, तो शुरू में क्या होता है, जब हम साइकिल चलाना सीखते हैं तो एक दो बार चोट लग जाती है, गिर पड़ते हैं या सही से चला नहीं पाते हैं, तो कई प्रयास करने के बाद फाइनली हम साइकिल अच्छे से चला सकते हैं, है ना। तो ये बहुप्रतिक्रिया का नियम है। मनोवृत्ति का नियम, इस नियम को मानसिक विन्यास का नियम भी कहते हैं। इसको जरूर याद कर लीजिएगा, मानसिक विन्यास का नियम भी कहते हैं। इस नियम के अनुसार जिस कार्य के प्रति हमारी जैसी अभिवृत्ति हो या मनोवृत्ति होती है, उसी अनुपात में हम उसको सीखते हैं। मैंने आपको भी बताया था कि हम अगर किसी चीज़ की इच्छा रखेंगे तभी उसको अच्छे से कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर पाएंगे, है ना। तो यहाँ पर ये कहा जा रहा है कि जितनी इच्छा होगी उतना ही होगा। मतलब अगर आपकी इच्छा लिमिटेड है, आपका खेलना थोड़ी ही देर आप चाहते हैं कि हम किसी खेल को खेलें, तो आप उतनी देर अच्छे से खेल सकते हैं, ज़्यादा नहीं खेल सकते। यदि हम मानसिक रूप से किसी कार्य को करने के लिए तैयार नहीं हैं तो या तो हम उसे करने में असफल हो जाएंगे, मैंने जैसा बताया आपको, और या अनेक त्रुटियां करेंगे, और या बहुत विलंब से कार्य पूर्ण कर पाएंगे। आंशिक क्रिया का नियम क्या कहलाता है? इस नियम के अनुसार किसी कार्य को छोटे छोटे भागों में विभाजित कर लिया जाता है। आंशिक क्या होता है? छोटा छोटा भाग जो होता है, तो छोटे छोटे भागों में विभाजित करने से कार्य सरल हो जाता है और सुविधाजनक बन जाता है। इन भागों को शीघ्रता और सुगमता से करके संपूर्ण कार्य को पूरा किया जाता है। मतलब कोई काम अगर हमें करना है तो हम उसे स्टेप बाय स्टेप पूरा करते हैं, तो उससे हमारा कार्य सरल हो जाता है। और इस नियम पर अंश से पूर्ण की ओर का शिक्षण सिद्धांत भी कहते हैं। मतलब अंश, छोटे अंश और उधर से बड़े अंश की तरफ हम बढ़ते हैं, ठीक है। तो इसे आंशिक क्रिया का नियम कहा जाता है। बात करेंगे सादृश्यता अनुक्रिया नियम की। इस नियम को आत्मीकरण या समानता का नियम भी कहते हैं। इस नियम को आत्मीकरण या समानता का नियम भी कहते हैं। यह नियम पूर्व अनुभव पर आधारित होता है। जब प्राणी के सामने कोई नई परिस्थिति या समस्या उत्पन्न होती है तो वह उसे मिलती जुलती परिस्थिति या समस्या का स्मरण करता है जिसका पूर्व में अनुभव कर चुका होता है। मतलब जब कोई हमारे सामने परिस्थिति आती है तो वो सोचने लगता है ये तो वैसी भी परिस्थिति है। मान लीजिए आप बाइक सीखने लगे और साइकिल आप सीख चुके हैं तो आपको याद आएगा कि साइकिल भी लगभग मैंने इसी प्रकार सीखी थी, कुछ इसी तरीके के काम करने पड़ते थे। तो आपके दिमाग में वो सारे अनुभव आने लगेंगे जो इससे पहले आपने साइकिल सीखने में जो लगाया था दिमाग, वही वाला आपको याद आने लगेगा। तो जिसका पूर्व में अनुभव कर चुके हैं वह नवीन ज्ञान को अपने पूर्व ज्ञान का स्थायी अंग बना लेता है और धीरे धीरे जो नया ज्ञान है वो पूर्व ज्ञान के साथ जुड़ जाता है और हम नए काम को आसानी से कर लेते हैं। साहचर्य परिवर्तन नियम, जी हाँ, ये अंतिम नियम है, यानी कि गौण नियम जो हमने आपको 5 बताए थे उसमें अंतिम है। इस नियम के अनुसार एक उद्दीपक के प्रति होने वाली अनुक्रिया बाद में किसी दूसरे उद्दीपक से भी होने लगती है। थोड़ा आगे चलते हैं इसको समझने के लिए। दूसरे शब्दों में पहले कभी की गई क्रिया उसी के समान दूसरी परिस्थिति, यहाँ पे परिस्थिति बदल रही है, वहाँ पे क्रिया बदल रही थी इससे पहले वाले में और यहाँ पे परिस्थिति बदल रही है, तो उसी प्रकार से करना है। इसमें क्रिया का स्वरूप तो वही रहता है परंतु परिस्थिति में परिवर्तन हो जाता है। तो थार्नडाइक ने पावलाव के शास्त्रीय अनुबंधन को साहचर्य परिवर्तन के नियम के रूप में व्यक्त किया है ना। तो परिस्थिति का मतलब ये है कि जो आप काम कर रहे हैं वो तो सेम रहेगा, लेकिन अब वो कहाँ कर रहे हैं उसमें परिवर्तन आ जाएगा। मतलब जब आपसे प्रश्न पूछा जाए जब कोई कार्य पुरानी परिस्थिति को छोड़ के नई परिस्थिति में करना हो तो वो किससे संबंधित हो जाता है? साहचर्य परिवर्तन से। ठीक, तो ये आपका आज थार्नडाइक के कुछ जो हमने सिद्धांत थे उन पर चर्चा की और अब इनके बारे में थोड़ी सी शिक्षा जो इससे संबंधित शिक्षा के महत्व हैं उनकी बात कर लेते हैं। कभी कभी शिक्षा के महत्व यानी कि जो छोटी छोटी बातें होती हैं वो पूछ ली जाती हैं कि ये किससे संबंधित है, है ना। तो आइए देखते हैं। इस विधि से सीखने से सीखने की क्रिया सरल हो जाती है। ठीक है, इस जो विधि है इससे सीखने की क्रिया सरल हो जाती है। दूसरा है, यह सिद्धांत करके सीखने पर बल देता है, करके सीखने पर बल देता है और आधुनिक समय में बहुत उपयोगी है। ये सिद्धांत बड़े तथा मंद बुद्धि बालकों के लिए बहुत उपयोगी है। भाषा में शुद्ध उच्चारण वह इसी विधि से सीखता है। इसी विधि से अनुभव से लाभ उठाने की क्षमता का विकास करता है और इस सिद्धांत से धैर्य और परिश्रम के गुणों का विकास होता है। तो आज हमारे SUBLIME CLASSES में इतना ही। जल्द ही अगले नए टॉपिक से आप बना के आपको मिलेंगे और तब तक जुड़े रहिए SUBLIME CLASSES से। सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और मिलते रहेंगे। धन्यवाद। Thanks for watching.